तो फ्रेंड्स, आज की video में मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ कॉटन के कपड़े से bra कैसे बनाई जाती है। दोस्तों, आपको bra बनाने के लिए देखिए आधा मीटर कपड़े की ज़रूरत होगी। ये टोटल मेरे पास आधा मीटर कपड़ा है और इसको मैंने इस तरह से डबल कर रखा है। अब दोस्तों बात करते हैं कि किस साइज़ की bra में कितना कपड़ा लगता है। जनरली दोस्तों आधा मीटर कपड़ा सफिशिएंट रहता है। अब जब कटिंग करते हैं तो आपको दिखाता हूँ मैं थोड़ा सा डेमो। ये देखिए मैंने इस तरह से चौकोर पीस काट रखे हैं, इसको थोड़ी देर में रखता हूँ साइड में। आप देख सकते हो इस पर लिखा मैंने थर्टी सिक्स और दोस्तों ये जो थर्टी सिक्स का मतलब है कि ये अगर आप थर्टी सिक्स नंबर की bra बना रहे हो, यानी कि साइज़ अगर थर्टी सिक्स है, छत्तीस इंच साइज़ है, तो बिल्कुल सिंपल सा फार्मूला है। आपको एक चौकोर कपड़ा लेना है और उसकी लंबाई चौड़ाई रखनी है नौ इंच। देखिए नौ इंच इधर से और नौ इंच इधर से, यानी कि जो भी सीने का साइज़ है आपको उसका एक चौथाई करना है। ये देखिए नौ चौक छत्तीस, हर हर जगह से ये नौ नौ इंच है। और दोस्तों अगर आप बना रहे हो चालीस इंच की bra तो आप ये देखिए इस तरह से एक मैंने चौकोर कपड़ा लिया है और इसका जो मैंने साइज़ रखा है दस इंच। ये देखिए दस इंच इधर से और दस इंच इधर से। और इसी प्रकार से अगर आप बना रहे हैं चौवालीस इंच की bra तो ये देखिए चौवालीस का जो एक चौथाई बनता है वो बनता है ग्यारह इंच। तो ये देखिए दोस्तों ग्यारह इंच इधर से और ग्यारह इंच मैंने इधर से लिया है। कहने का मतलब मेरा ये है कि आप किसी भी साइज़ की अगर bra bra बनाते हो कॉटन के कपड़े से तो आपको सीने का चौथा हिस्सा करके और एक चौकोर कपड़े की कटिंग करनी है। अब दोस्तों ये जो मेरे पास कपड़ा है ये देख सकते हो आप। अब इस कपड़े में से दोस्तों मैंने बनानी है एक चालीस नंबर साइज़ की bra. तो बिल्कुल सिंपल फार्मूला मैंने आपको बता दिया है कि सीने का चौथा हिस्सा करके आपको चौकोर कपड़े की कटिंग करनी है, जो भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये जो bra मैं काट रहा हूँ ये है चालीस नंबर की और ये देखिए दस इंच मैंने इधर से लिया है, दस इंच इधर से लिया है, दस इंच इधर से लिया है और टोटल दस इंच इधर से लिया है। ये टोटल दो पीस हैं दोस्तों। अब दो पीस के मैं करूँगा कटिंग। तो फ्रेंड्स इस तरह से दो पीस मैंने काट लिए हैं। अब दो पीस जैसे मैंने काटे हैं सेम इसी प्रकार से आपको दो पीस और काटने हैं। ये देखिए इसके ऊपर आप इसको रख लें और सेम इसी साइज़ से दो पीस और काट लें। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप देख सकते हो टोटल ये चार पीस मैंने काट लिए हैं। अब दोस्तों जब इस तरह से चार पीस आप काट लेते हो तो बिल्कुल सिंपल सा फार्मूला, आपको करना कुछ नहीं है। एक तरह से ये छोटा सा एक रुमाल बन चुका है। अब आपको क्या करना है, इस तरह से देखिए चारों के चारों जो पीस हैं आपको इस तरह से इसको उठाना है, ये देखिए, और इस तरह से एक ट्रायंगल शेप बनानी है, जैसे कि मैंने ट्रायंगल शेप बना ली है। अब फ्रेंड्स बिल्कुल आसान तरीका ये है कि आपको इस शेप से ये देखिए साढ़े तीन इंच पे एक निशान लगाना है। ये देखिए बिल्कुल सीधा निशान, इस तरह से बिल्कुल सीधा निशान लगाना है और इस पर आपको कर देनी है कटिंग। अब फ्रेंड्स इधर से क्या करना है, आपको इस तरह से स्केल को रखना है और यहाँ से आपको यहाँ से कुछ भी नहीं करना, बिल्कुल जितना कपड़ा उतना ही रखना है और यहाँ से सिर्फ आधा इंच आपको इस तरह से निशान लगाते हुए इसकी कटिंग कर देनी है। इसी का ध्यान रखना है आधा इंच ही हो, ज़्यादा ना हो उससे। ये देखिए।
तो फ्रेंड्स इस तरह से आप देख सकते हो टोटल जो ये मैंने पीस काटे हैं, ये टोटल मैंने काटे हैं आठ पीस। तो दोस्तों बहुत आसान तरीके से ये बिल्कुल आपकी जो कटिंग हो चुकी है। अब इसकी स्टिचिंग कैसे होगी आइए दिखाता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स इसकी स्टिचिंग करने के लिए आप देख सकते हो ये जो टोटल मेरे पास चार पीस हैं, आपको वन बाय वन एक एक पीस को उठाना है और ये देखिए इस तरह से इसमें सिलाई लगानी है। ये देखिए ये जो हमारा कट था इस कट को यूँ पकड़ें और इस तरह से बंद कर दें। ये देखें जैसे इसको मैं सिलाई लगाऊंगा, बिल्कुल सिंपल तरीका सिलाई लगाने का। ये देखें इसी तरह से आपको दूसरा कट उठाना है और ये देखिए इसको पकड़ें और यूँ सिलाई लगाएं। तो फ्रेंड्स देखिए जिस तरह से मैंने सिलाई लगाई है, चारों में सिलाई लगाने के बाद अब आपको क्या करना है, ये देखिए इस तरह से इसका थोड़ा सा लुक आ जाएगा। अब फ्रेंड्स जैसे ये एक पार्ट है, दूसरी तरह से मेरे पास ये वाला पार्ट है, आप देख सकते हो। अब करना है आपको ये कि इस तरह से इसको एक दूसरे के ऊपर रखना है। ये देखिए ये सिलाई वाली जो सिलाई आपके अंदर आनी चाहिए, इस तरह से इसके ऊपर आपको रखना है। अब फ्रेंड्स आपको यहाँ से सिलाई स्टार्ट करनी है, देखिए यहाँ से सिलाई आपको स्टार्ट करनी है और इस कॉर्नर पर सिलाई लेकर आनी है और इस कॉर्नर से आपको इस कॉर्नर पर सिलाई को लेकर आना है। लेकिन दोस्तों जिस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, सिलाई लगाते समय आप देख सकते हो ये मैंने बनाया है एक बिल्कुल नाड़ा पतला स्टेप भी बोल सकते हो इसको आप। आपको ये लगभग अट्ठारह उन्नीस बीस इंच का एक स्टेप लेना होगा। अब इस स्टेप को पहले इसके बीच में आपने इस तरह से रख लेना है ताकि बिल्कुल फिनिशिंग से आपकी जो है bra बन सके। इस इसको इस प्रकार से रखेंगे बीच में और फिर इसमें हम सिलाई लगाएंगे। अब दोस्तों सिलाई लगानी कैसे, आइए दिखाता हूँ मशीन पे। ये दोस्तों नाड़ा है, इस नाड़े को इसके अंदर आपने इस प्रकार से रखना है। ये देखिए बिल्कुल इसके कॉर्नर पर और बिल्कुल कॉर्नर से मिलाते हुए इस प्रकार से अंदर आ गया ये। अब इसमें लगानी सिलाई। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सिलाई थोड़ी मजबूत कर लें, एक बार और लगा लें ताकि जो नीचे स्टेप है उसको मजबूती मिल सके। तो दोस्तों इस तरह सिलाई लगाने के बाद जब आप इसे सीधी करोगे इस प्रकार से तो आप देख सकते हो स्टेप जो है हमारा आराम से बाहर की तरफ निकल आता है और आपको इस प्रकार से जो है एक ये bra का एक तरफ का जो पार्ट है वो आपको नज़र आ रहा होगा इस प्रकार से, आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स दूसरी तरफ भी आपने इसी प्रकार से सिलाई लगा लेनी है जैसे इसमें मैंने लगाई है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से दोनों bra के जो आगे वाले पार्ट मैंने तैयार कर लिए हैं। अब फ्रेंड्स आप देख सकते हो उसमें नीचे से ओपन है। अब सबसे पहले हम इस सिलाई को बंद, इसको जो ओपन वाला भाग है यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगा के इसको बंद करेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसके नीचे इस प्रकार से जो अलग था ये, इन दोनों को मैंने सिल के इस तरह से अटैच कर लिया है। अटैच करने के बाद फ्रेंड्स ये देखिए इस तरह से इनको रखा है मैंने। अब ये दो पार्ट अलग इनको आपस में अटैच करना है। अटैच करने के लिए आपको लेना होगा एक छोटा सा कपड़ा। ये देखिए इस तरह से कपड़े को आपने करना है डबल, और डबल करने के बाद इस कपड़े को आपने रखना है इस प्रकार से। ये देखिए और ये जो आपको सिलाई लगानी है दोस्तों, यहाँ से सिलाई शुरू करनी है और आपको एक निशान दिख रहा होगा ये वाला, ये जो निशान लगाया दोस्तों मैंने ढाई इंच का निशान लगाया है। देखिए केवल आपको ढाई इंच तक ही ये जो सिलाई लगानी है, इसको सिलाई को यूँ लगाएं और ये वाला दूसरा पार्ट इसके ऊपर रख के इस प्रकार से इधर भी सिलाई लगा दें, इससे क्या दोनों पार्ट अटैच हो जाएंगे। तो दोस्तों सिलाई पहले लगा लेता हूँ और सिलाई लगाने के बाद फिर मैं आपको बताता हूँ अगला काम क्या है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस तरह से दोनों पार्ट थे जो अलग अलग, इनको मैंने जोड़ लिया। अब ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसकी आप कर लें कटिंग और अंदर से भी इसके एक्स्ट्रा कपड़े की आपको कटिंग कर लेनी होगी। फ्रेंड्स इस प्रकार से आप देख सकते हो हमारी लगभग आधी जो bra है कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसमें लगाएंगे ये वाली पट्टी। अब दोस्तों ये जो पट्टी है इसे बोला जाता है कमर वाली पट्टी। ये दोस्तों मैंने कितनी चौड़ी ली है और कितनी लंबी ली है उसका मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इस पट्टी की जो टोटल दोस्तों मैंने लंबाई ली है वो ली है मैंने, चौड़ाई है वो है चार इंच। और इसकी अगर लंबाई की बात करूँ दोस्तों, ये जो मैं bra बनाने जा रहा हूँ, bra का जो साइज़ है वो है चालीस इंच और इसकी जो कमर है दोस्तों वो है चौंतीस इंच। ये देखिए ये चौंतीस इंच कमर है, तो चौंतीस तो ये मैंने बिल्कुल इसकी फिक्स लंबाई ली है। और इसके अलावा आपको लगभग आगे से दस या ग्यारह इंच एक्स्ट्रा ये पट्टी लेनी होती है। ये दस ग्यारह इंच एक्स्ट्रा पट्टी क्यों लेनी है दोस्तों वो भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इस पट्टी को आपको अटैच कैसे करना है। सबसे पहले आपको इस प्रकार से बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में कट लगाना होगा, ये देखिए। और ये जो bra है, bra का जो सेंटर है दोस्तों ये वाला है जो आपको दिख रहा है ऑलरेडी। इस पट्टी को लगाने का जो तरीका बिल्कुल आसान है, ये देखिए इस प्रकार से आपको इस पट्टी को नीचे रखना है, ये देखिए, और आपको यहाँ से सिलाई शुरू करनी है। ये देखें यहाँ से सिलाई आपको स्टार्ट करनी है। सिलाई लगाने के बाद फ्रेंड्स ये जो पट्टी है हमारी पलट के बाहर की तरफ आ जाएगी। पूरा का पूरा प्रोसीजर क्या है ये मैं आपको दिखाता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स कट से कट मैंने मिला लिया है। अब मैं यहाँ से स्टार्ट करूँगा सिलाई। ये देखिए लगभग आधा इंच का मार्जिन देते हुए सिलाई आपको लगानी है। अब बिल्कुल आसान तरीका दोस्तों, ये देखिए इस प्रकार से पट्टी को मैंने अटैच कर लिया है। अब आपको क्या करना है, ये देखिए ये जो पट्टी आपको दिख रही है यहाँ से जितना इसमें मार्जिन है इतना इसको यहाँ से फोल्ड करना है। और फोल्ड करने के लिए दोस्तों इस प्रकार से आपको यहाँ पर लगानी है सिलाई, ये देखें। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बहुत ही आसानी से ये सिलाई हमारी लग चुकी है और ये जो मार्जिन है मार्जिन पे भी हमने इसको कवर कर लिया है ताकि दूसरी सिलाई लगाते समय बिल्कुल भी दिक्कत ना हो। अब दूसरी सिलाई लगानी कैसे है दोस्तों, ये जो पट्टी हमने ली थी साढ़े तीन चार इंच की, अब इसको आप इस प्रकार से फोल्ड करके आप जितनी भी चौड़ी पट्टी रखना चाहो आप अपनी सुविधा के अनुसार एक इंच चाहते हो तो एक इंच इसको रख लो, डेढ़ इंच चाहते हो तो डेढ़ इंच रख सकते हो। अब इस पट्टी को आपने इस प्रकार से फोल्ड करना है और फोल्ड करते हुए दोस्तों आपको यहाँ से सिलाई स्टार्ट करनी है। और ये देखिए सिलाई मैं कैसे लगाता हूँ।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बिल्कुल सिंपल तरीके से ये मैंने सिलाई लगा ली है। आप चाहो तो उसमें नीचे भी यहाँ पर भी किनारे पे सिलाई लगा सकते हो, जैसे कि दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगाएं, सिर्फ एक अच्छे लुक के लिए, बाकी सिलाई का कोई औचित्य है नहीं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से ये पट्टी मैंने पूरी लगा ली है। अब इसमें अगला काम क्या करना है वो आपको समझाऊंगा मैं काउंटर पर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से सीधी एक मैंने पट्टी लगा ली है और इस पट्टी की चौड़ाई लगभग रखी है मैंने सवा इंच। अब दोस्तों इसमें अगला काम ये होता है कि ये देखिए ये है इसका सेंटर पॉइंट। अब इसकी जो टोटल कमर है वो है दोस्तों चौंतीस यानी कि थर्टी फोर। अब आपको क्या करना है, चौंतीस का आधा होता है सत्रह, तो इस निशान से आप देखिए सत्रह इंच पे आप एक निशान लगा इधर, ये देखिए सत्रह इंच इधर लगा दिया मैंने, और ये हमारा सेंटर पॉइंट है और सत्रह इंच यानी कि सेवनटीन, ये देखिए एक मैंने निशान लगा दिया। तो टोटल इसकी जो कमर है वो हो गई है थर्टी फोर, इस तरह से आप देख सकते हो। अब फ्रेंड्स करना क्या है आपको, इस तरह से ये देखिए ये जो उसका बैक साइड बनेगा, बैक साइड में कैसे आपको हुक और आई लगाने उसका सिंपल सा फार्मूला है। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये जो निशान है ये टोटल हमारा कमर का निशान है, इस जगह पे कमर कमर हमारी आएगी बिल्कुल फिक्स। अब दोस्तों इसमें हुकाई का जो फार्मूला सिंपल सा है, ये देखिए ये जो निशान है इस निशान को आपने इस तरह से फोल्ड करना है और इसमें जो एक्स्ट्रा कपड़ा है लगभग चार से पाँच इंच एक्स्ट्रा इसकी आप कर लें कटिंग, ये देखिए कटिंग कर ली। और ये जो निशान है हमारा, इस निशान पर आपको इस प्रकार से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए यहाँ पर लगा देनी है सिलाई। सिलाई लगाने से दोस्तों यहाँ पे ये तो हो जाएगा बंद और आपके दो हुक इधर आसानी से लग जाएंगे, एक हुक इधर लग जाएगा और एक हुक इधर लग जाएगा। तो दोस्तों ये तो बिल्कुल आसान है। अब इसमें आई लगाने का जो सिंपल सा फार्मूला है वो आपको मैं बताऊंगा क्या है। ये जो निशान है ये है हमारी कमर का निशान, यानी कि ये जो हुक लगने के बाद यहाँ पर हमारी आई लगेंगी और आई लगाने से बिल्कुल फिक्स चौंतीस कमर आ जाएगी। लेकिन दोस्तों कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कमर चौंतीस की जगह पैंतीस भी हो सकती है, साढ़े चौंतीस भी हो सकती है, तैंतीस भी हो सकती है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए बिल्कुल सिंपल सा फार्मूला, सबसे पहले तो इसको आगे से आप इस तरह से फोल्ड करें। ये जो कमर का निशान से लगभग पाँच चार पाँच इंच एक्स्ट्रा है, हल्का से इसको फोल्ड कर लें, इस प्रकार से सिलाई लगा लें। और सिलाई लगाने के बाद दोस्तों इसमें आपको इस प्रकार से आपको देखें कैसे मैं इसको बना रहा हूँ, इसको इस प्रकार से चढ़ाना है इसके ऊपर और इसी प्रकार से एक बार इसको फिर और करना है और इस प्रकार से दो तीन आपकी जो है आई बन जाएंगी। और दोस्तों आई कैसे बनेंगी, इसमें आपको हाथ से आई बनाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, ये प्रैक्टिकली मैं आपको दिखाता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए जिस तरफ लगाने हुक उधर से तो उसको मैंने ऑलरेडी बंद कर ही दिया है और बहुत आसानी से इधर दो हुक लग जाएंगे। अब दोस्तों आई लगाने के लिए क्या करना है आपको, देखिए बिल्कुल बीचों बीच ये जो आपको निशान दिख रहा है ये वाला, ये तो हमारी कमर का निशान है, वो बिल्कुल बीचों बीच इस तरह से आपको लगानी है सिलाई। अब ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसकी दोस्तों इस तरह से आपको पकड़ना है, देखिए थोड़ा उठाना है इसको और यहाँ पर इसको चढ़ाते हुए बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में आपको एक सिलाई लगानी है। अब इसी प्रकार से एक बार फिर इसको उठाएं और बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में सिलाई लगाएं। सेम इसी प्रकार से एक बार और करें।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से फोल्ड करने से क्या होता है कि इसमें जो मैंने बीच में सिलाई लगाई है, अब इसके बगल में भी एक सिलाई इधर लगा दूंगा मैं, एक इधर लगा दूंगा। उससे क्या होगा कि दोस्तों हमारी ऑटोमेटिक आई बन जाएगी और आपको इसमें आई बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हुक लगाने के बाद दोस्तों आप चाहें तो इधर भी आई लगा, इसको हुक को बंद कर सकते हो, इधर भी कर सकते हो और इधर भी कर सकते हो। ये इसका फिक्स 34 है। अगर थोड़ी कमर लूज़ करनी हो तो इधर भी आई लगा सकते हो हुक, और यहाँ फिर इधर भी लगा सकते हो। अभी जो साइड से जो पोर्शन है इसको भी दोस्तों मैं बंद कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से ये हमारी जो है आई की जगह बन चुकी है। बहुत आसानी से इधर हमारी इसमें आपको हाथ से आई बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए दोस्तों मैंने यहाँ पर एक्स्ट्रा जो कपड़ा लिया था ताकि आसानी से हमारी आई बन सके। इसके बाद जो भी एक्स्ट्रा ये धागे वगैरह हैं इनकी आप कटिंग कर लें और इसमें अच्छी फिनिशिंग आ सके। अब इसका अगला और लास्ट जो प्रोसीजर है दोस्तों वो मैं समझाता हूँ आपको काउंटर पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से हुक और आई की जो जगह थी वो मैंने बना ली है। आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत आसानी से हुक आपके लग जाएंगे। अब फ्रेंड्स ये जो स्टेप का सिस्टम है वो मैं आपको बताता हूँ क्या होता है। यहाँ से हमारा स्टेप जो अटैच है, अब पीछे से अटैच करने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले आपको जो स्टेप की जो है टोटल लंबाई लेनी होगी। जनरली दोस्तों जो स्टेप की जो लंबाई होती है वो होती है चौदह इंच या फिर पंद्रह इंच। तो इस तरह से देखिए मैंने चौदह इंच पे मैंने निशान लगा रखा है और इस निशान से आपको लगभग ढाई इंच एक्स्ट्रा जो है स्टेप काटना है। ये देखिए ये चौदह इंच पे मैंने निशान लगाया था और इस प्रकार से इसमें मैं ढाई इंच लगभग एक्स्ट्रा जो है इसकी मैं कटिंग करूँगा। ये देखिए इस प्रकार से इसकी मैंने कटिंग कर दी। अब कटिंग करने के बाद दोस्तों क्या करना है आपको, ये जो मैंने एक्स्ट्रा लिया है इसको इस प्रकार से फोल्ड करते हुए अब आपको यहाँ पर इसको यूँ फोल्ड कर लेना है। ये देखिए इस प्रकार से ये हमारा जो है एक लूप बन जाएगा और यहाँ पे आपको इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। ये सिलाई क्यों लगाई जाती है दोस्तों, पहले दोनों स्टेप में मैं इस प्रकार से सिलाई लगा लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा ये सिलाई मैंने क्यों लगाई है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से जैसा मैंने आपको बताया था इस लूप को मैंने अटैच कर लिया है। इसको इस तरह से सिलाई लगाने के बाद दोस्तों ये जो साइड का पोर्शन है, ये जो इसकी जो बेल्ट है पीछे से, इस बेल्ट को इसके अंदर आपने इस तरह से पिरो लेना है और इसी प्रकार से दूसरी में भी आपने पिरो लेना है, जैसे इसके अंदर मैंने पिरो रखा है। दोस्तों इससे होता क्या है कि इस बेल्ट को आप जो इसकी स्टेप वाली ये जो होती है bra होती है, इसको आप अपनी तरफ से जहाँ मर्जी आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। अगर आप इसे फिक्स भी रखना चाहो तो उसके लिए सिंपल सा फार्मूला है, आप जैसे पीछे का जो सेंटर पॉइंट है कमर का, चार इंच इधर से नाप लें और चार इंच इधर से नाप लें और इसको फिक्स करके आप यहाँ पर सिलाई भी लगा सकते हो जिससे अपनी जगह से हिलेगा नहीं। और दोस्तों इस प्रकार से बस इसमें अब हुक का काम बाकी रह गया है। हुक लगाने के बाद और ये जो bra है दोस्तों पहनने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप घर पे बहुत आसानी से किसी भी साइज़ की bra बना सकते हो, जो कि मैंने आपको आज की video में फार्मूला बताया। फ्रेंड्स अगर आपको आज की video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.